Hey everyone, स्वागत है आपका हमारी चैनल Train for Trades पे आपकी इस शांदार वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ जिसमें मैं आपके साथ एक ऐसा श्टॉक डिसकस करने वाला हूँ जो हमें काफी अच्छे प्राइस पॉइंट पे मिल रहा है प्रिवेस वीडियो में आपने काफी अच्छा सपोर्ट करा इसी तरह से आप अपना सपोर्ट हमारे चैनल पे और हमारी वीडियो पे बनाए रखी जिससे इसी तरह की सीरीज और इसी तरह की वीडियो कंटिनिवेशन में मैं आपके लिए लाता रहू तो सीधा चलते हैं चार्ट पे और उसी स्टॉक को देख लेते हैं स्टॉक का नाम है हिंदाल को और हिंदाल को open है weekly time frame चार्ट में आप देख सकते हैं हिंदाल को में एक अच्छा sell-off आया था 625 के लेवल से और काफी जादा deep correction इसमें हमें देखने को मिला था उसके बाद slowly slowly यहाँ पे इसने consolidate किया और यह 500 के लेवल तक पहुचा 500 के लेवल तक जैसे ही यह पहुचा उसके बाद आप देख सकते हैं first time attempt हुआ यहाँ से एक अच्छी selling आई second time attempt हुआ उसके बाद selling आई और third time में इसने finally इस level का दिया breakout और somewhere around same level के आसपास 625 से लेकर 620 तक का इसने high बनाया है उसके बाद same level पे 500 पे इसने करा retracement और यहाँ से अब यह continuation में जा सकता है तो इसमें हम plan यह कर रहे हैं कि इसको हम continuation में plan कर रहे हैं और आने बाले time में 625 तक के target इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं उसके अलावा अगर हम इसको daily time frame chart में देखें तो daily time frame chart में अगर आप देखेंगे तो almost यहाँ पे 12 feb को 12 feb के दिन यहाँ पे एक अच्छी bearish candle close हुई थी उसके next day काफी बड़ा यहाँ पे gap down हमें देखने को मिला था में भी कोई news होगी या जो भी होगी हम इसमें सिर्फ technical analysis की बात करने वाले हैं काफी ज़्यादा यह gap down open हुआ उसके बाद completely sideways होके ही close हो गया आप देख सकते हैं almost 1 to 2 weeks से यह almost बिलकुँ sideways होके ही close हो चुका है उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो current market price 540 के आसपाथ इसने closing दिए तो आप देख सकते हैं एक अच्छा tight consolidation के बाद इसको हम एक बार 1 hour के time frame चार्ट में करते हैं convert आप देख सकते हैं काफी time में consolidation में जा चुका है उसके बाद अगर आप previous 2-3 trading session देखेंगे तो यहाँ पर एक higher high का formation हमें देखने को मिल रहा है तो इसमें हम entry बना सकते हैं 540 के level के उपर जो की रहेगा हमारा bind price जैसे ही कल यानि की Monday के दिन 11 March को अगर यह थोड़ा सा flat खुलता है थोड़ा सा gap up खुलता है और 540 के आसपास इसमें हमें entry करने का मौका मिल जाता है पोजिशन बना सकते हैं पहला target हमारा सीधा सीधा रहेगा 592 का जो की यह swing area है आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें 1-2 का target इसली देखने को मिल जाएगा अगर इसने यह gap फिल करने आया तो 1-2 का target आपको इसली देखने को मिल जाएगा और अगर हम percentage wise calculate करें तो यहाँ पे हम हमारी somewhere around 540 के आसपास entry होगी और इसमें हमें somewhere around 9.70% या almost 10% के आसपास return देखने को मिल सकते हैं और इसमें जो expected return है यह आने वाले एक से दो हफिटे में मैं expect कर रहा हूँ कि यहाँ पे 592 का level इसको easily hit कर देना चाहिए तो 10% का return आपको 1-2 के target में यहाँ पे ही देखने को मि आपको weekly time frame chart में भी बताया कि आने वाले time में 625 तक यह stock जा सकता है तो जो हमारा complete return इसमें देखने को मिलेगा हमें तो 540 से लेकर 625 तक का यानि कि almost 15% plus का return हमें इसमें देखने को मिल सकता है आने वाले time में काफी अच्छे level पे यह दिख रहा है छोटा साही इसमें आपका रहने वाला SL मातर 26 point के SL के साथ आप इसमें 85 point तक की target के लिए आप इसमें expect कर सकते हैं और इसमें अगर आप risk reward देखेंगे तो more than 1 to 3 का risk reward इसमें आपको देखने को मिल जाएगा बहुत ही अच्छे level पे अगर इसने इसका breakout दिया तो काफी अच्छी rally इसमें upside देखने को मि अगर इस level पे open होता है तो simply हम इसको ignore कर देंगे फिर हम इसमें कोई भी trade initiate नहीं करेंगे तो I hope आपको हिंदालको की analysis पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी तो make sure like जलूर करिएगा उसके अलावा मैंने अपनी telegram channel पे आपको एक trade यहाँ पे share करी थी Tata technology की जिसमें मै आपको ग्यारा सु तीन के आसपात एक buying side की trade आपको मैंने बताई थी और अगर आप हमारा जो gift nifty index देखेंगे तो यह हमारा plus 155 point यहाँ पे gap up open होने के लिए तयार हो रहा है आपको proper हमने अपने telegram channel पे यह चीज़ बताई थी कि आप कहां पे इसमें entry कर सकते हैं कहां पे आप target रख सकते हैं हर एक चीज इसमें आपको बताई गई थी तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप 1100 की ask path buying की position बनाते तो यहाँ पे somewhere around आपको 1200 से लेकर 1300 तक की target हमने आपको बताई थी तो काफी अच्छा यहाँ पे risk reward देखने को मिल रहा है हमें उसके अलावा अ इसलिए इतना जादा amount मैंने इसमें invest नहीं कर रहा है क्योंकि बहुत बड़े gap up या gap down हमें देखने को मिल सकते हैं उसके अलावा market यहाँ से correction के लिए भी आ सकता है इसलिए थोड़ा सा हमें अपने pocket को tight करके यहाँ पे investing या फिर swim trading की position बनानी चाहिए जिस वज़े से मैंन तो देखते हैं कल अगर यह gap up open होता है तो somewhere around 5% से ज़्यादा की return हमें देखने को मिल जाएंगे इसमें आपको मैंने proper entry target stop dot हर एक चीज अपने free telegram channel पे शेयर करी थी तो अगर आप free telegram channel पे नहीं join है तो video के description में आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप free of cost उस channel को join कर सकते हैं उसके अलावा हिंदालकों की analysis मैंने आपको पहले ही बता दी आप लोगों में बहुत लोगों का comment आया था कि आप पहले से हमें उस stock का बताईए जो stock आने वाले time में एक अच्छी rally दे सकता है तो मैंने सोचा हिंदालकों की analysis आपके साथ share कर दी जाए तो अगर आपको video आप में सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए मिनते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू